मुझे चिंता इस बात की है कि गुलाम नभी जी के बाद इस पद को जो समा लेंगे उनको गुलाम नभी जी से मैच करने में बहुत दिकर पड़ेगी क्योंकि गुलाम नभी जी अपने दल की चिंता करते थे लेकिन देश की और सदन की भी उतनी ही चिंता करते थे यह यह चुटी बात नहीं है जी बहुत बड़ी बात है कि वरना कि अपोजिशन के लीडर के रूप में अपना दबदबा प्यादा करना यह सर्फ मोह किसी को भी हो सकता है लेकिन उन्हों ने सदन से मैश्रत पवार जी को भी इसी के टेगरी में रखता है वे सदन की और सब्सक्राइब देने वाले नेताओं में से गुलाम नभी जी ने बखुभी इस काम को निभाया है मुझे आद है इस करोना काल में मैं एक फ्लोर लीडर्स की मिटिंग कर रहा था तो उसी दिन गुलाम नभी जी का फोन आया तो ठीक है आप करते हैं लिगे आप एक काम सब्सक्राइब अच्छा लगा कि उन्होंने पार्टी लीडर्स के साथ पार्टी अध्यक्षों के साथ बैठे का मुझे सुझाव दिया और मैंने उस मिटिंग को किया भी गुलाम नभी जी के सुझाव पर किया और मुझे कहने वाए यानि इस प्रकार का संपर्ख और उसका मूल कारण है कि उनको दोनों तरफ को अनुभव रहा है सत्ता दल का भी और विपक्ष का अठटल जी कि सर्कार कि मिजआ ने रहा मैं यहां सदन में किसी काम साय था मैं तो तब राजनीति में नहीं था अब, यह इलेक्टोरल प्रॉलिक्स में नहीं था मैं संगर्ण का काम करता है तो मैं और गुलाब नभी जी ऐसे ही लौभी में गप्पे मार रहे थे अब जैसा पत्रकारों का स्वफाव रहता है वराब नजन लगाए बैठे थे यह दो का बेल कैसे वर सकता है हुआ है कि हम हसे घुझे से बाते कर रहे से हम जैसे निकले तो पत्रकारों नहीं लिए गुलाब नभी जे ने भूट बढ़ी जबाब दिया है वह जबाब हम लोगों के लिए बहुत काम अने वाला है उन्हों का भैई देखिये आप लोग हमको एक वारों में या टीवी करते हैं कि इतनी हमारी आत्मतिय आत्मत्य आत्म चैन्हेकर इत्राइब कर एस यह जो स्पिरीट है स्पिरी इस चप्रे आप में है बहुत बड़ी बात होती है गुंड्यम नभी जी का एक शॉक साइब बहुत कम लोगों को पता होगा प्रूंके साथ बैठोगे तो रहता है लेकिन गुलाव नभीजी ने उस बंगले में जो बगीचा बनाया है यह एक प्रकार से कश्मीर की घटी की याद दिला दे है ऐसा बगीचा बढाया है और इस काम को गर्व भी है वो समय देते हैं नहीं नहीं चीजे जोड़ते हैं और हर बार जब कॉंपटिशन होती है तो उनका बगलो नभरवल ने आता है किया अपने सरकारी जगा को भी कितने प्यार से समालना है यह बिल्कुल मन से उन्होंने इसको समाला है जब आप मुख्यमंत्री थे मैं भी एक राज्य का मुख्यमंत्री के नाते काम करता था हमारी बहुत गहरी निकटता रही है उसका अब शायद ही कोई ऐसी घटना निमिल सकती है कि जबकि हम दोनों के बीच में कोई संपर्क से तुना रहा एक बार गुजरात के यात्री क् तुरिस्ट में गुजरात बहुत बड़ा नंबर रहता है और टरिस्टों ने पर हमला कर दिया करीव हाथ लोग साइद मारे गए सबसे पहले गुलाम नभी जी का मुझे फोन हो जा और वो फोन कि सिर्फ सुचरा देने का नहीं था है कि उनके आशूद कि रूख नहीं रहे थे कि फोन पे उस समय कि प्रणव मुखर जी साब डिफेंस मिनिस्टर थे कि मैंने उनको फोन किया अगर अगर फोर्स का हवाई जहाज मिल जाए डेड़ बड़ी को लाने के लिए कि रात देर हो गई थी है कि मुखर जी सामने का अब चिंता मत कीजिए मैं करता होगी होसता है कि देकिन रात में खेर गुलाम नभी जी का फोन आया है कि वे अर्पूड थे अर्पूड थे कि एवचरे ओाने कि वे वे तुलाम आया होसे आपकी और जैसे अपने परिवार के सदस्व की चिंता करें बासी चिंता पर सक्ता जीवन में आती रहती है लेकिन उसे कैसे पचाना मेरे लिए बड़ा बाहुपल था कि दूसरे दिन सुबह पहुन आया कि मोडीजे सब्लों पहुंच गए इसलिए एक मित्र के रूप में गुलाब नभी जी को गटना और अंभरों के आधार पर मैं आधर करता हूं और मुझे पुरा विश्वास है कि उनकी संव्यता नम्रता इस देश के लिए कुछ कर गुजरने के उनकी कामना वो कभी उनको चेंड से बैटने देगे और मुझे विश्वास है कि जो भी दाइत पर जहां भी वो सम्मालेंगे तो जुरूर वैल्यू एडिशन करेंगे कॉंटिबिशन करेंगे और देश उनसे लभाविन प्रित होगा यह सबरा पॉटका विश्वास है मैं फिर एक बाद उनकी सेवाओं के लिए आधर पुर् सब्सक्राइब पॉर रहेगा है कि मन से मत मानों कि अवापी सदन में नहीं हो आप के लिए मेरे द्वार हमेशा खुले इन चार मानिय सदस्वा के लिए खुले हैं आपके विचार आपके सुझाओ क्योंकि देश में सब बहुत जरूरी होता है यह अनुभव बहुत काम आ फेर एक बार बहुत शुकाम नहीं, धन्यवाद.